ये हमारी कहानी का सार है गोलू और राजी भाई और बहन है कर्तब दिखाने वाले दूसरे लोग उनके दोस्त थे, परिवार थे यही उनका घर था उस दिन कर्तब दिखाने से पहले राजी अपने भाई को एक और लेकर गई क्या तुम भूल गए छोटे भाई उसने भाई से पूछे और उसने भाई की हाथ पर राखी बांदी क्योंकि उस दिन रक्षा बंधन का तियोहार था कि यह तियोहार का दिन था लेकिन तब भी उन्हें पैसे कमाने थे इसलिए राजी रसीयों पर चली और दर्शिकों को कर्तब दिखाया और गोलू प्राचीन समय की कठ पुतलियों की कहानी सुना रहा था जब असुरों ने उस धर्ती पर कदम रखे बहुत समय पहले की बात है एक असुर ने तपस्या की ऐसी साधना को देखकर ब्रह्मा ने उसे अमर होने का वर्दान दिया और दिया एक सबसे शक्तिशाली अस्त्र उसे पाने के बाद उसने सभी असुरों को युद्ध के लिए बुलाया भूमी देवी ने उसे रुक जाने के लिए कहा उसने भूमी देवी को बड़ी बेरह्मी से मार डाला इससे भगवान शिव बहुत गुस्सा हुए और उन्होंने अपना पैर पटका और महादवी अलग हो गए साथ ही असुर हमेशा के लिए गायब हो गए लेकिन जैसे ही वो बोला आस्मान में अधेरा चा गया और प्रतवी कापने लगी और असुरों जैसे दिखने वाले लोग भीड में से निकलने लगी लेकिन ये मुखोटे नहीं थी और ये बच्चों की कहानी नहीं थी जैसे ही असुर सबको मारने आए राजी ने अपने भाई के पास जाने की कोशिश की उसे चोट लगी थी और वो डरा हुआ था और वो जानती थी कि उसे अपने भाई को बचाना ही होगा लेकिन राजी तब हार गई जब गड़ा सुर के असुर गोलू को लेग राजी जागो मेरी बच्ची इस गेम की स्टार्टिंग का ये पहला एपिसोड होने वाला है और इसमें हम थोड़ा स्टोरी से इंट्रेडियूस हुए हैं और जो ये राजी इसका भाई को लू है और इसके भाई को कोई राक्स उटा के ले गए हैं और भाई इसका गेम प्ले को स्प्रेंस ओफ प्रिश्या की तरह होने वाला है और ये पहला इंडियन गेम होने वाला भाई जिसकी पूरी स्टोरी है वो हिंदी में है और इसका नेक्स्ट पार्ट है वो जल्दी आने वाला है आपको अगर ये चोटी वीडियो अच्छी ल हमेले हमेले हैं थेंक यू फो कीप वोचिंग